नमस्कार मित्रों, मकर सक्रांति पर भगवान सूर्य मकर राशि में आते हैं और उत्तरायण होते हैं। इस दिन बहुत सारे दान, नेक नियम लिए जाते हैं। उन्हीं में से एक बहुत ही सुंदर नियम जो बहुएँ अपनी सासू जी के लिए लेती हैं, ये बहुत ही लाड प्यार भरे नेक होते हैं। इसमें सासू माँ रूठ जाती हैं और बहुएँ उन्हें मनाती हैं। सासू माँ का रूठना और मनाना बहुत ही लाड भरा नेकचार है। इसमें ruthi Hui सासू माँ को मनाया जाता है। संक्रांति के दिन सासू जी झूठ मूठ का गुस्सा होकर कमरा छोड़कर चली जाती हैं, या तो किसी पड़ोस के कमरे में जाकर बैठ जाती हैं या दूसरे कमरे में बैठ जाती हैं। बहू ruthi Hui सासू माँ को मनाती हैं, उन्हें नए कपड़े देती हैं, साड़ी, ब्लाउज, पेटीकोट, चारों कपड़े देती हैं, रुमाल भी साथ में देती हैं और उनको मनाती हैं, उनके चरण स्पर्श करती हैं, सुहाग पिटारी देती हैं, दक्षिणा देती हैं, साथ में खाने पीने की बहुत अच्छी अच्छी वस्तुएँ, लड्डू और भी फल फ्रूट, ड्राई फ्रूट्स वगैरह ये सब देती हैं। फिर सासू जी मान जाती हैं और बहू अपनी सासू माँ के चरण स्पर्श करती हैं। सासू माँ अपनी बहू को गले से लगाती हैं और वह भी उन्हें बहुत सारा आशीर्वाद और गिफ्ट स्वरूप कुछ भी दे सकती हैं। एक और नेकचार होता है जिसमें सासू जी को सीढ़ियाँ चढ़ाया और उतारा जाता है। MakarSankranti के दिन बहू अपनी सासू को सीढ़ियाँ चढ़ाती हैं। पहली सीढ़ी पर एक गिन्नी रखी जाती है या श्रद्धा अनुसार जो भी रख सकते हैं। उसके बाद प्रत्येक सीढ़ी पर श्रद्धा अनुसार रुपए रखते जाते हैं। सासू माँ उन रुपयों को उठाती हुई सीढ़ियाँ चढ़ती है। उसके बाद अंतिम सीढ़ी पर गिन्नी या रुपए रखे जाते हैं। जितने पहले सीढ़ी चढ़ते हुए रखे गए थे, नीचे उतरते हुए उससे आधे रुपए रखे जाते हैं। चढ़ने उतरते समय सारे रुपए सासू जी अपने पास रख लेती हैं। इस नेक को पूरा करने के बाद सासू माँ और बहू गले मिलती हैं और बहू अपनी सासू माँ के चरण स्पर्श करती हैं। सासू माँ भी उपहार स्वरूप अपनी बहू को बहुत सारा आशीर्वाद और गिफ्ट्स दे सकती हैं। इस प्रकार यह नियम भी MakarSankranti वाले दिन लिए जाते हैं। इससे रिश्ते तो गहरे होते ही हैं और ये नियम रिश्तों को मजबूत बनाते हैं और प्यार बढ़ाते हैं। अगर मित्रों आज की यह जानकारी आपको अच्छी लगी है, सास बहू के लाड भरे नेकाचार, तो हमारे चैनल को आप इसी तरह की जानकारी के लिए सब्सक्राइब अवश्य करें और लाइक एंड कमेंट भी करें। कमेंट बॉक्स में जय श्री राम अवश्य लिखें।